हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे, खुश होंगे, स्वस्थ होंगे। तो आज की जो रीडिंग है ये हम करने वाले हैं, देखेंगे हम आज के अपनी इस रीडिंग में कि आपके जो पार्टनर हैं, ठीक है, वो आज शाम किससे और क्या बातें कर रहे हैं आपके बारे में, ठीक है। रीडिंग का टॉपिक जो है आ, ये रहने वाला है, ठीक है। सो ध्यान रखिएगा कि ये रीडिंग एक जनरल रीडिंग है, कलेक्टिव रीडिंग है, इस बात का पूरा ख्याल रखना है। और जो लोग मुझसे पर्सनल टारो का रीडिंग लेना चाहते हैं वो लोग कांटेक्ट कर सकते हैं। स्क्रीन पे जो नंबर दिया गया है, स्क्रीन पे आपको नंबर नहीं दिख रहा है तो आप मुझसे जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो नंबर है उस पर कांटेक्ट कर सकते हो मुझसे, ठीक है। <clears throat> चलिए करते हैं रीडिंग को स्टार्ट। देखते हैं कि आज शाम वो किससे और क्या बातें कर रहे थे। गाइड करें एंजल्स, जो भी मेरे व्यूअर्स देख रहे हैं उनके जो पार्टनर हैं, गाइड करें आज शाम वो किससे और क्या बातें कर रहे हैं। आप लोग स्लॉट नंबर थ्री मिस मत कीजिए, ठीक है, क्योंकि स्लॉट नंबर थ्री में भी अब कम बुकिंग्स बची हैं, तो मुझे नहीं लगता कि आपको देर करना चाहिए। और जिनको बुकिंग करवाना है जल्दी से बुकिंग करवा लीजिए स्लॉट नंबर थ्री की, ठीक है। इसमें जितने भी जितने भी लोग जो है बुकिंग करवाना चाहते हैं उन लोगों को रिज़ल्ट मिल रहा है। और कल को आप ही कहिएगा कि दीदी ने काम करके अच्छा दिया है ना। <laughs> तो अगर आप काम करवाना चाहते हैं अपना थर्ड पार्टी का या फिर मैरिज का, तो आप लोग कांटेक्ट कर लीजिए, ठीक है। और जल्दी से जल्दी आप लोग कांटेक्ट करेंगे ताकि जल्दी से जल्दी आप लोगों का काम भी हम स्टार्ट करेंगे। तो थोड़ा सा हमें टाइम भी चाहिए, ठीक। तो आप जितने आ, मतलब जितना टाइम वेस्ट कर रहे हो उतना आपका टाइम वेस्ट जा रहा है ना। तो देर करने से कोई फ़ायदा नहीं है, आपको रेमेडी के लिए, रिचुअल के लिए कांटेक्ट करना चाहिए। अगर आप चाहते हो आपकी पार्टनर से आपकी शादी हो या आपकी आपकी जो परेशानी है वो ख़त्म हो तो। ओके, गाइड करें एंजल्स। चलिए कार्ड्स निकालते हैं किससे और क्या बातें कर रहे थे वो आज शाम। ओके, ठीक है। ओके, किससे और क्या बातें कर रहे थे?
ओके, आ, इतने कार्ड्स निकले हैं हमारे पास। बॉटम ऑफ द डेक देखते हैं कि क्या है। बॉटम ऑफ द डेक है द एम्प्रेस की एनर्जी। बहुत ही प्यारी एनर्जी आई है, बहुत ही खूबसूरत सी एनर्जी आई है। ऐसा दिख रहा है जैसे कि आपके जो पार्टनर हैं वो आपकी खूबसूरती के बारे में बातें कर रहे हैं, जैसे कि आप कितने ज़्यादा खूबसूरत हो और कितने मैच्योर हो, ठीक है। आपके पार्टनर ज़्यादातर जो है आपकी मैच्योर लेवल की बातें कर रहे हैं, जैसे कि आप कितने मैच्योर हो, कितना ज़्यादा आपने अपनी लाइफ में स्ट्रगल किया है या आपने अपनी लाइफ को कितना ज़्यादा जो है देखा है, ठीक है। ये सारी चीज़ें जो है ना मुझे यहाँ पे दिख रही हैं और ऐसा दिख रहा है जैसे कि आप कितने ज़्यादा मतलब एक होता है ना कि जैसे कि जो बंदा या बंदी जो भी होती है वो बहुत ज़्यादा फोकस होता है, है ना, तो वह एनर्जी मुझे दिख रही है यहाँ पे। ऐसा दिख रहा है जैसे कि रिलेशनशिप को लेकर के काफ़ी ज़्यादा अब सीरियसनेस बढ़ रही है कि अब ऐसा लग रहा है कि आ, ऐसा लग रहा है कि आपके जो पार्टनर है ना एकदम एकदम से एकदम ऐसा मतलब आपकी यादें इतनी ज़्यादा आपके पार्टनर को मतलब बर्दाश्त नहीं हो रही हैं आपकी यादें, ठीक है। आपके पार्टनर को एकदम से आपकी यादें बार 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 आती चली जा रही हैं, जिसकी वजह से जो है ना तो आपके वजह से जो है ना यहाँ पे काफ़ी कुछ चीज़ें इन्होंने इग्नोर करना स्टार्ट कर दिया। जैसे कि और इनके सामने प्रपोजल्स भी आ रहे हैं ना, तो उन प्रपोजल्स को ये पर्सन जो है रिजेक्ट करते चले जा रहे हैं और आपको जो है ना ये पर्सन अपनाना चाहते हैं या आपको जो है ये पर्सन अपने दिल में रखना चाहते हैं। देखो ये पर्सन जो है ना इनके दिल में दिमाग में आपकी ही बातें छाई रहती हैं और आपसे ही जो है ना ये पर्सन कनेक्ट रहना चाहते हैं, आपसे ही, ठीक है। तो मुझे यहाँ पे ये दिख रहा है। ओके, यहाँ है five of swords, ace of cups का card, nine of pentacles, page of wands, यहाँ है मेरे पास सिक्स ऑफ पेंटिकल्स, यहाँ है मेरे पास the fool, okay, four of pentacles, four of cups, three of cups, eight of wands. मेरे पास है यहाँ पे द डेविल की एनर्जी। ओके, इसको मैं इधर रख देती हूँ।
The devil की एनर्जी है। ओके, और यहाँ पे है नाइन ऑफ सॉर्ड्स की एनर्जी। सो यहाँ लाइट ने कर दिया है अपना तमाशा। <laughs> सो लाइट हमारे यहाँ ऐसे होते रहता है, आपको पता ही होगा। <laughs> सो, आज की जो रीडिंग में ये कार्ड्स निकले हैं और आपके जो पार्टनर हैं वो क्या बातें कर रहे हैं मैं एक्सप्लेन करती हूँ आपको, ठीक है। तो सबसे पहले तो ये जो पर्सन है आपके काफ़ी ज़्यादा टेंशन में हैं, ये बताते हुए दिख रहे हैं कि यार मुझे बहुत ज़्यादा टेंशन हो गई है अपने रिलेशनशिप को लेकर के, काफ़ी हेडेक है और मुझे इतना ज़्यादा हेडेक जो होना है हो रहा है ना कि मैं कुछ कुछ भी डिसीज़न नहीं ले पा रहा हूँ। ऐसा लग रहा है कि मेरे ऊपर किसी ने ब्लैक मैजिक कर दिया है, या मुझे ऐसा लगता है जैसे कि मैं कहीं ट्रैप हो रहा हूँ, ऐसा लगता है, ठीक है। मुझे ऐसा लगता है कि मैं जो है ना एकदम से मतलब तंग आ गया हूँ यार इन सारी चीज़ों में। बार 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 बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही है मुझे, बहुत ज़्यादा। ऐसा लग रहा है जैसे कि मैं अपने आप को आगे नहीं लेके जा पाऊँगा या अपने आप को आगे नहीं कर पाऊँगा, या फिर मुझे ऐसा लगता है ना जैसे कि मैं उसके बारे में ही दिन रात जो है क्यों क्यों सोच रहा हूँ उसके बारे में, दिन रात बार बार उसका ऑनलाइन ऑफलाइन चेक करते रहना, ऑनलाइन है तो कितने देर है, ये सारी चीज़ें मैं कर रहा हूँ यार, ये बचकानी सी हरकतें मैं कर रहा हूँ, क्यों कर रहा हूँ मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा है। याद तो उसकी इतनी आती है, इतनी आती है कि मतलब मैं बता नहीं सकता कि कितनी ज़्यादा याद आती है मुझे, इतनी ज़्यादा उसकी याद आती है ना, सच में मैं परेशान हो गया हूँ उसकी यादों से, मैं उसकी बातों से एकदम से मैं परेशान हो गया हूँ। मैं अपने आप को जो है ना, अपने आप को जो है ना काफ़ी ज़्यादा एक कहते हैं ना कि जैसे कि टेंशन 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 है ना, तो टेंशन में जो है ना मैं आ चुका हूँ, मैं बहुत ज़्यादा परेशान हूँ अभी फ़िलहाल। मैं उसके प्रति इतना ज़्यादा एडिक्ट कब हो गया मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा है। मतलब जो जो मेरी यादें हैं ना, मैं उसे निकाल नहीं पा रहा हूँ, मैं उसे अपने दिल से दिमाग से नहीं निकाल पा रहा हूँ। उसकी उसकी बार बार अच्छाइयाँ मुझे नज़र आने लग रही है, मुझे बार बार उसका चेहरा नज़र आने लग रहा है। ऐसा लग रहा है जैसे कि मैं किसी सिचुएशन में हूँ भी ना, तो ऐसा लग रहा है कि जैसे कि इस सिचुएशन में तो मुझे अगर मैं पढ़ता ना तो वही आती मेरा साथ देने, या वही आता मेरा साथ देने, कोई और नहीं आता।
मैं जिस तरीके से परेशान चल रहा हूँ ना, सच में मैं बहुत ज़्यादा, मेरा दिमाग बहुत ख़राब हो रहा है। सब सच में मैं रोने तक लग रहा हूँ अंदर से जो है ना, मैं इतना ज़्यादा तकलीफ़ फ़ील कर रहा हूँ, इतना ज़्यादा रोने लग रहा हूँ ना कि मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा है कि मैं क्या करूँ क्या ना करूँ। माइंड बहुत डिस्टर्ब चल रहा है यार, बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब। मैं बातें करना चाहता हूँ तो तुमसे, तो मैं बातें करना ही चाहता था। मैं एकदम से सडनली पता नहीं कैसे तुम्हारी याद आ गई कि नहीं मुझे बात करनी चाहिए तुमसे, और मैंने तुमसे, तुमसे बात की। मैंने तुमसे मतलब जो दिल में है ना मेरे, वो मेरे ज़ुबान पे है। तुम समझ सकते हो मैं कितना ज़्यादा मैं तुमसे बात करना चाहता हूँ। तुमसे ये बताना चाह रहा था कि मेरे रिलेशनशिप में ये चीज़ें चल रही हैं यार, मैं बहुत परेशान हूँ, मैं बहुत ज़्यादा स्ट्रेसफुल एनर्जी में हूँ, मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा है। कभी-कभी मैं बैठ के रोने लग रहा हूँ कि मैं ज़्यादा सोच रहा हूँ क्या, मैं ज़्यादा सोच करके, मैं ज़्यादा फील करके अपने आप को इस तरीके से फील कर रहा हूँ क्या। मुझे लगता है कि मेरा प्यार मुझे उस तक देना चाहिए या उस तक उसको एहसास दिलाना चाहिए। फिर लग रहा है कि नहीं नहीं मुझे नहीं करना चाहिए। मैं कुछ समझ में नहीं, मुझे कुछ समझ में ही नहीं आ रहा है, मुझे कुछ भी नहीं समझ में आ रहा है कि मैं क्या करूँ। वो मैच्योर है, उसे समझना चाहिए कि मैं किस हाल में हूँ, लेकिन मुझे लगता है कि वो भी नहीं समझना चाहती, या उसके हालात हो सकते हैं कि कुछ अलग हो, है ना, उसकी सिचुएशन कुछ अलग हो, बट मुझे तो अभी नीड है ना उसकी, मुझे अभी नीड है उसकी, मुझे, मुझे उसकी जितनी ज़रूरत अभी महसूस हो रही है ना, उतनी ज़रूरत मुझे, मुझे कभी महसूस नहीं हुई। मुझे ऐसा लग रहा है जैसे कि मैं कब जाके उसके साथ कॉम्प्रोमाइज़ करने के लिए बोल दूं कि हाँ मैं तुमसे कॉम्प्रोमाइज़ करना चाहता हूँ, मैं तुमसे दूर नहीं रह सकता, मैं तुम्हारे बगैर नहीं रह सकता, तुम्हारे सपने देखना बंद नहीं कर सकता, मैं तुम्हारे साथ रहना चाहता हूँ, तुम्हारे साथ शादी करके सपने देखे हैं मैंने, शादी के सपने हज़ार देखे हैं मैंने, बट मैं उसे कैसे बताऊँ, कैसे बताऊँ। मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा है कि मैं क्या करूं, क्या ना करूं, कैसे करूं। यार मेरी लाइफ पूरी तरीके से डिस्टर्ब चल रही है, पूरी तरीके से सत्यानाश हुआ पड़ा है मेरी लाइफ। मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा है कि मुझे क्या करना है क्या नहीं करना है। अब जो करना है तुम्हें करना है, तुम मुझे गाइड कर दो ताकि मैं, मैं अपनी डिसीज़न ले पाऊँ। यार मैं इस तरीके से नहीं रह सकता, मैं सच में बता रहा हूँ कि मैं इस तरीके से नहीं रह सकता, मैं इस तरह तरीके से तो रह ही नहीं सकता। तुम, तुम्हें मेरा नेचर पता है कि मैं कितनी क्लैरिटी के साथ जीता हूँ। मैं पूरी तरीके से क्लियर हो करके ही जीना चाहता हूँ, पूरी तरीके से क्लियर हो करके ही रहना चाहता हूँ। तुम मुझे बताओ कि तुम क्या मुझे सजेशन दोगे। चलिए देखते हैं कि आपके जो पार्टनर हैं, इनके दोस्त क्या सजेशन इनको देते हैं। देखते हैं क्या कार्ड्स निकल के आते हैं। दिल कहता है चलो उनसे मिल। क्या है कार्ड्स, क्या सजेशन है उनका? ये सब कप्स, हम्म, बहुत ही प्यारा अच्छा कार्ड है। <laughs> Okay, queen of swords, Eight of swords, king of cups, judgement and last card is four of wands. Okay, bottom of the deck seven of cups. ठीक है, तो आपके जो पार्टनर हैं ये कहना चाह रहे हैं, कहना चाह रहे हैं, क्या कह रहे हैं ये जो पर्सन है, इनके दोस्त कह रहे हैं कि देख सीधी सी बात है, तू उसे प्यार करता है, तू उसे इमोशनल कनेक्ट है, ठीक है, तू उससे इमोशनली कनेक्ट है, बात सही है, तू उसके साथ गलत कर रहा है, तुझे रियलाइज़ हो गया है, तेरा मैं बहुत टाइम से देख रहा हूँ, तू उसे टाल रहा था, टाल रहा था, टाल रहा था, अब तुझे रियलाइज़ हो रहा है कि नहीं, अब मुझे टालना नहीं है, अब मुझे डायरेक्टली सिचुएशन को देखना है और रिलेशनशिप को देखना है, मुझे सब सही करना है, अब तुझे ये रियलाइज़ हो रहा है, है ना, बात ये है, मेन बात तो तेरी ये है। चल अच्छा है, तुझे रियलाइज़ हुआ, अच्छी बात है, तो तुझे रियलाइज़ हो चुका है तो तू रुक क्यों रहा है यहाँ पे, तुझे टेंशन अब किस बात की हो रही है? तू जब गलती कर रहा था तो तेरा मन तुझे रोक नहीं रहा था, अब तुझे प्यार देना है तो तेरा मन तुझे रोक रहा है। अब जो है ना, तू देर मत कर, तू अपना प्यार उसे दे, तू अपना प्यार, तू अपनी रिस्पेक्ट उसको दे, तुझे कुछ नहीं सोचना है, तुझे कुछ नहीं करना है, ठीक है। तू प्यार करता है, वो करती है कि नहीं करती है, करता है कि नहीं करता है, ये तू क्यों सोच रहा है? तुझे अपनी फीलिंग्स बतानी चाहिए, तू क्या चाहता है इस रिश्ते में, तू अब तक क्यों था इस रिश्ते में, ये तू बताना उसको। जब तू बताने लगेगा, तू बताएगा अपना मोटिव क्लियर, बोलना कि मुझे तुमसे शादी करनी है, मुझे तुम्हारे साथ अब अफेयर नहीं रखना है, तुम्हें बी एफ जी एफ वाला रिलेशन नहीं रखना है, अब नहीं रखना है ये, अब तो मुझे तुमसे शादी करनी है। तुम शादी का सीधे प्रपोजल दो ना, कोई ऐसा नहीं है कि शादी के प्रपोजल को दे और फिर उसको ठुकरा दे, नहीं, तुम्हें करना है तो बोलो, उससे बोलो कि हाँ मैं तुमसे शादी करना चाहता हूँ। और रियलिटी में यही है, तेरे दिल का तो सच यही है ना कि तू उसे शादी करना चाहता है, तो उसके बगैर जब एक पल नहीं रह रहा है तो सोच ज़िंदगी भर कैसे रहेगा, कैसे रहेगा तू। तुझे खुद सोचना चाहिए ना, तुझे खुद सोच करके, तुझे खुद रियलाइज़ करके ये सारी चीज़ें करनी चाहिए, तुझे देखनी चाहिए। और मुझे जहाँ तक लगता है कि तू अब लेट कर रहा है, ठीक है, अब देर करने का कोई फ़ायदा नहीं है। और अब तुझे क्लियर मैं बोल देता हूँ कि तुझे उसे जजमेंट देना ही होगा, तुझे उसे कहना ही होगा, तुझे उससे बात करनी ही होगी, ठीक है। और मैं तुमसे यही कहूँगा कि देखो, तुम जिस परेशानी से जूझ रहे हो ना, वो परेशानी तुम्हारी ज़िंदगी बर्बाद कर सकती है। इससे अच्छा है कि तुम लाइफ में आगे बढ़ो, ठीक है, लाइफ में आगे बढ़ो और बढ़ कर के लाइफ को सीखो, जानो, है ना, तब तुम कुछ कर पाओगे। ऐसे परेशान रहने से कुछ नहीं होता है, ठीक है। सो, ये है आपकी रीडिंग, आज की रीडिंग। आई होप रीडिंग आपके साथ resonate की होगी। resonate की है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा। मिलेंगे अब हम अगली रीडिंग में, तब तक के लिए बाय बाय।